अब देखते हैं कि जब एक प्रोग्राम रन करते हैं तो क्या होता है। ये मैं पहले भी बता सकता था, लेकिन शुरू शुरू में मैंने इसलिए नहीं बताया कि उस वक्त क्या होता है कि हमें कुछ आइडिया नहीं है कि किस तरह से प्रोग्राम रन करना है, क्या हो रहा है, और उस वक्त ये मैं बताया था तो शायद समझ में नहीं आता, तो इसलिए मैंने सोचा कि पहले कुछ बेसिक कर लेते हैं और उसके बाद देखते हैं कि क्या होता है। अब इसमें जो होगा हर एक टर्म को मैं बताऊंगा कि आगे कोई कन्फ्यूज़न न रहे। अब क्या है कि यहाँ पे जो फर्स्ट लाइन, फर्स्ट लाइन हमारा क्या है कि hash include S T D I O dot H. तो इसको जो होता है हम बोलते हैं ये हेडर फाइल होता है, हेडर फाइल। अगर कोई पूछे कि क्या अगर ये हम नहीं देंगे तो एरर आएगा, एरर आएगा, लेकिन क्यों आएगा वो पता चलेगा। अब दूसरा क्या है कि इंटीजर मेन, इसके अंदर क्या होता है, हेडर फाइल के अंदर फंक्शन डिफाइन होते हैं, फंक्शन। अब क्या है कि जैसे हम कोई भी प्रोग्राम, ये हमारा कंपाइलर है, तो ये कंपाइलर क्या करता है कि सबसे पहले कंपाइलर में होता क्या है कि जब हमारा एक प्रोग्राम हम लिखते हैं तो ये हमारा डॉट सी में होता है। जब हम कंपाइल करते हैं, कंट्रोल क्या होता है, कंट्रोल एफ फाइव होता है, हाँ, हाँ टर्बो में कंट्रोल एफ फाइव, अगर मॉडर्न कंपाइलर उसमें तो हम डायरेक्ट एफ नाइन से दोनों हो जाता है। तो ये जो डॉट सी होता है ना, ये कन्वर्ट होता है लो लेवल लैंग्वेज में। इसके अंदर बहुत सारे प्रोसेस हैं, वो कंपाइलर डिज़ाइन जब आप पढ़ोगे तो उसमें क्लियर हो जाएगा। अभी हम बस वो सारे स्किप कर रहे हैं, बस हम इतना देख रहे हैं कि ये जो है डायरेक्ट डॉट सी से लो लेवल लैंग्वेज में कन्वर्ट हो गया। इतना मतलब इजी नहीं है कि एक स्टेप का नहीं, इसमें बहुत सारे स्टेप्स इन्वॉल्व हैं, लेकिन फ़िलहाल के लिए हम वो इसे, उसे इग्नोर कर रहे हैं। उसके बाद ये लो लेवल में कन्वर्ट होने के बाद एक dot E X C file generate होता है, जो कि डॉट ई ये एग्जीक्यूटेबल फाइल होता है। ये मैं विंडोज़ की बात कर रहा हूँ, अगर यूनिक्स है तो उसके लिए dot A out dot out होता है शायद, मैं श्योर नहीं हूँ <coughs> सॉरी। तो इसमें क्या होता है कि जब हमारा डॉट सी प्रोग्राम है ये कन्वर्ट जब कंपाइल किए तो हमारा लो लेवल में, यानी कि अभी जो ये सारी हमारी high level language, high level language जो हम खुद समझ सकते हैं, लेकिन जब लो लेवल में कन्वर्ट हो जाते हैं प्रोग्राम तो कंप्यूटर रीडेबल फॉर्म में होता है, वन ज़ीरो के फॉर्म में। अब क्या है कि इस जब ये कन्वर्ट करना है तो इंटीजर ए बी ये सारे डिफाइन है जो कंपाइलर में। अब क्या है कि स्कैन एफ और प्रिंट एफ ये क्या है, एक फंक्शन है। आखिर इसका वर्क क्या है, ये क्या करता है, तो इसका जो मीनिंग है कि इस फंक्शन क्या करेगा, इसका वर्क क्या है, वो इस हेडर फाइल में जो ये S T D I O dot H है इसमें डिफाइन है।
तो इसलिए हम ये इंक्लूड करते हैं। अगर हम स्कैन एफ और प्रिंट एफ अगर दो हटा दें यहाँ से और इसको भी हटा दें तो हमें कोई एरर नहीं आएगा। क्यों? क्योंकि हम दो ये यूज नहीं कर रहे तो हमारा प्रोग्राम सही चलेगा। लेकिन हाँ, आउटपुट के लिए हमें प्रिंट एफ चाहिए और स्कैन एफ के लिए हमें यूज़ करना पड़ेगा। तो अगर उस दोनों में से अगर हम फंक्शन यूज़ नहीं कर रहे हैं तो डेफिनेटली यहाँ पे कोई एरर नहीं आएगा। तो ये दो जो फंक्शन है स्कैन एफ और प्रिंट एफ, तो इसी के लिए हम S T D I O dot H use करते हैं, हेडर फाइल्स। इसको हम प्री प्रोसेसर डायरेक्टरी भी बोलते हैं, प्री प्रोसेसर डायरेक्टरी भी बोलते हैं। क्यों? क्योंकि जब हमारा प्रोग्राम, जब आप देखोगे, जब अगर टर्बो में कंपाइल करते हो तो दिखेगा, जैसे हमारे प्रोग्राम में लाइंस ऑफ कोड कितने हैं, थ्री सेवन है, लेकिन जब उसमें कंपाइल करोगे तो शो करेगा कि one thousand eight hundred something lines compile. तो फिर बहुत लोग कंफ्यूज हो जाते हैं कि आखिर इतना लाइन है कहाँ। तो वो जो है ना, ये जब प्री प्रोसेसर हमारा जब कंपाइल करते हैं तो उससे पहले ये क्या करता है, ये हैश इंक्लूड, ये S T D I O dot H, ये भी लाइक सी की तरह भी एक प्रोग्राम है, लेकिन बस ये स्पेशल एक प्रोग्राम है, इसलिए इसको हेडर फाइल है और इसका एक्सटेंशन डॉट एच है। तो वो जितने सारे उसके कोड लिखे होते हैं इस मेन के ऊपर हमारे प्रोग्राम में आ जाता है, तभी तो ये स्कैन एफ और प्रिंट एफ का डेफिनेशन उसे पता रहेगा। और जब वो आता है तो वो भी लाइन हमें काउंट हो जाती है, इसीलिए हमें दिखता है कि इतना नंबर ऑफ लाइंस कंपाइल्ड हुआ। और प्री प्रोसेसर डायरेक्टिव इसलिए भी बोलते हैं कि ये हमारे प्रोग्राम इसको प्रोसेस करने से पहले ये प्रोसेस होता है। ये क्लियर। उसके बाद है इंटीजर मेन। अब क्या होता है, जब फंक्शन रन होता है तो जब एग्जीक्यूट हो जाएगा तो उसके पास वो एक वैल्यू रिटर्न करता है। अगर प्रोग्राम सक्सेसफुली अगर सक्सेसफुली अगर हो गया तो वो क्या करता है, ज़ीरो करता है, अदरवाइज नॉन ज़ीरो कुछ भी नॉन ज़ीरो रिटर्न करेगा अनसक्सेस पे। तो इससे भी पता चलता है कि इसीलिए हम यहाँ पे रिटर्न टाइप देते हैं, ताकि अगर प्रोग्राम हमारा कुछ और आउटपुट दे तो हम पता कर सके कि हमारा प्रोग्राम सही एग्जीक्यूट हुआ या नहीं। क्योंकि अगर सपोज कि ये फंक्शन को हम कहीं से कॉल कर रहे हैं, अगर हमारा रिटर्न ज़ीरो आ गया तो इसका मतलब हम समझ जाएंगे कि हमारा प्रोग्राम जो है सक्सेसफुली एग्जीक्यूट हो गया, और एक ज़ीरो के अलावा कुछ और आता है तो वो इसका मतलब कुछ प्रोग्राम में एरर है, चाहे एग्जीक्यूट नहीं हुआ, इसे हम पता कर सकते हैं। यहाँ पे क्या है कि हम रिटर्न, जब कोई भी यहाँ पे रिटर्न टाइप होता है तो यहाँ पे हम रिटर्न देना ज़रूरी है, तो यहाँ पे हमें रिटर्न ज़ीरो लिखेंगे ताकि यहाँ पे आने के बाद, तो ये हम अवॉइड भी कर सकते हैं, कभी-कभी इतना ज़रूरी नहीं होता, लेकिन अगर लिखें तो ज़्यादा बेस्ट प्रैक्टिस है। तो इसीलिए यहाँ पे हम इंटीजर लिखते हैं और यहाँ पे रिटर्न। दूसरा, अगर टर्बो यूज़ करते हैं तो टर्बो में जनरली वो वॉइड का यूज़ करते हैं और इसीलिए वहाँ पे रिटर्न नहीं होता है, वॉइड यहाँ पे यूज़ होता है। अब क्या है कि integer A B scan F print F return हो गया। एक और बात है कि जब टर्बो अगर आप यूज़ कर रहे हो तो उसमें बहुत लोग ये यूज़ करते हैं conio dot H, conio dot H header file. क्यों? क्योंकि वो जब हम इतना लिखेंगे तो भी कोई एरर नहीं आएगा, लेकिन वो क्या होता है कि आउटपुट आता है और गायब हो जाता है और हमें लगता है कि कुछ हुआ ही नहीं, लेकिन एक्चुअली में वो आउटपुट आया होता है। वो कंट्रोल एफ फाइव से हम देख सकते हैं, कंट्रोल एफ फाइव से हम उस आउटपुट को देख सकते हैं। शायद मुझे हो सकता है कि शॉर्टकट सही से याद ना हो, लेकिन मुझे जहाँ तक याद है कंट्रोल एफ फाइव ही है। तो कंट्रोल एफ फाइव पे देखने के बाद वो पता चल जाएगा। इन केस अब क्या होता है कि जो स्क्रीन आता है उसे हम चाहते हैं कि कुछ देर होल्ड करके रखें और तब तक होल्ड करके रखें जब तक कोई की हम प्रेस नहीं करें। तो उसी लिए हम एक वहाँ पे यूज करते हैं गेट सी एच फंक्शन। ये ऐसा नहीं है कि स्क्रीन को होल्ड करने के लिए है चाहे कुछ भी, अगर ऐसा बोलते हैं हम बोल के निकल जाते हैं, उतना सही नहीं है। ये हम इसलिए करते हैं गेट कैरेक्टर, ये फंक्शन वेट करता है किसी भी कैरेक्टर को इनपुट के लिए, और यहाँ पे हम उसका कुछ ऑपरेशन नहीं कर रहे हैं, तो यहाँ पे काम हम किसी और चीज़ के लिए ले रहे हैं लेकिन किसी और पर्पस के लिए। यहाँ पे फंक्शन ये इसलिए करता है कैरेक्टर लेके हम ऑपरेशन कर सकते हैं उस पर, लेकिन यहाँ पे हम इसलिए करते हैं ताकि उतना देर हमारा स्क्रीन होल्ड रहे। और ये जो गेट सी एच है ना, ये भी डिफाइन है कोनियो डॉट एच में, तो इसलिए हम उस केस में कोनियो डॉट एच लिखते हैं। मेरा ख्याल से ये क्लियर हो गया कि हेडर फाइल क्यों यूज़ करते हैं, स्कैन एफ हो गया, इंटीजर हो गया, प्रिंट एफ, हाँ प्री प्रोसेसर, हाँ हो गया। और आगे बाकी अब देखेंगे फिर अगर ऐसा कुछ हुआ तो मैं बता दूंगा अगर कुछ भी कंफ्यूजन हुआ तो। मेरे ख्याल से अभी तक ये जितने मतलब हम लोगों ने प्रोग्राम किए तो ये सिंपल सा था, बाकी मुझे नहीं लगता कि अभी इसमें कुछ कंफ्यूजन होनी चाहिए। हाँ आगे जब पढ़ेंगे हम तो फिर जो जो चीज़ें आएंगी, जैसे ये प्री प्रोसेसर डायरेक्टरी और भी बहुत कुछ आएंगे, तो धीरे धीरे हम पढ़ेंगे डिटेल में।